हरे कृष्णा। तो अपना स्टार्ट होगा plant physiology. और plant physiology में अपन किसकी बात कर रहे थे कि यहाँ पर plant physiology में मेन किसका काम होता है, सेल ऑर्गेनेल्स का भी फंक्शन होता है, और यहाँ पर सेल टू सेल का भी फंक्शन होता है कि सेल टू सेल क्या काम कर रही है। और plant physiology में आपके मेन जो, मेन जो सेल ऑर्गेनेल काम आएंगे, आपको क्लोरोप्लास्ट plant physiology में काम आएगा, माइटोकॉन्ड्रिया इसमें काम आएंगे। देन आपका प्लांट का जो रूट वाला पार्ट है जहां पर ग्रोथ रेगुलेटर का सिंथेसिस होगा, जिसे आप बोल सकते हो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स। और प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स की बात की जाए, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर होते क्या है? प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स मीन्स है कि जो प्लांट की ग्रोथ को इंक्रीज करते हैं। और प्लांट की ग्रोथ को इंक्रीज करने वाले कौन होते हैं? हार्मोन। प्लांट की ग्रोथ को इंक्रीज करने वाले क्या होते हैं? हार्मोन। तो रूट में किसका अपन ने रूट में फंक्शन लिखा था कि रूट में अपन ने फंक्शन लिखा था कि रूट में प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का, या डायरेक्ट बोला जाए तो यहाँ पर ग्रोथ रेगुलेटर का सिंथेसिस होगा कि रूट प्लांट में ही प्रेजेंट होती है, तो रूट में किसका सिंथेसिस होता है? ग्रोथ रेगुलेटर्स का। और ग्रोथ रेगुलेटर्स क्या होते हैं? हार्मोन, जिसके आप बोल सकते हो प्लांट हार्मोन। तो प्लांट हार्मोन का सिंथेसिस कहाँ हो रहा है? तो रूट में ग्रोथ रेगुलेटर का सिंथेसिस होगा, जिसे आप प्लांट हार्मोन बोलते हो, जो प्लांट की ग्रोथ को रेगुलेट करने का काम करते हैं। और जो प्लांट हार्मोन होते हैं उनमें auxins hormone, gibberellins hormone, cytokinin hormone, Auxin hormone, gibberellins hormone, cytokinin hormone एक होते हैं। फिर आपके ग्रोथ, ग्रोथ इनहिबिटर, अब ग्रोथ इनहिबिटर आपके A B A, A B A होगा और देन आपका एक और इथाइलिन होगा। ये दोनों आपके प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर हैं और ये प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, जिसको आप पी आर जी बोल सकते हो और इनको प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर बोल सकते हो, इनको प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर बोल सकते हो, पी आर जी भी बोल सकते हो या पी जी आर भी बोल सकते हो। ये दोनों कंडीशन इसके लिए हो जाएगा, इसके लिए ये वाला टर्म हो जाएगा। आगे बात करते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में रेस्पिरेशन से रिलेटेड काम हो जाएगा, क्लोरोप्लास्ट में फोटोसिंथेसिस से रिलेटेड काम हो जाएगा। तो यहाँ पर अपन थोड़ा सा और डिटेल बात करते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया में टू पार्ट रहेंगे आपके, ये वाला माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर है। माइटोकॉन्ड्रिया साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट रहेगा। तो माइटोकॉन्ड्रिया में जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस है, रेस्पिरेशन का जो प्रोसेस होता है उसमें फोर्थ स्टेप में कंप्लीट होता है। फर्स्ट स्टेप होता है ग्लाइकोलाइसिस पाथवे होता है, जिसको आप ईएमपी पाथवे बोला जाता है। ई फॉर एमडेन, मेयरहोफ और पार्नस, तीन साइंटिस्ट होते, थ्री साइंटिस्ट होते, एमडेन, मेयरहोफ और पार्नस। और ये ग्लाइकोलिसिस का जो प्रोसेस होता है ये साइटोप्लाज्म में कंप्लीट होगी। उसके बाद आपका फॉर्मेशन होता है formation of acetyl coenzyme, formation of acetyl coenzyme A. और ये एसिटाइल कोएंजाइम का जो फॉर्मेशन होता है वो आपके मैट्रिक्स में होता है। उसके बाद आपका थर्ड जो प्रोसेस होता है, थर्ड प्रोसेस में किसको इंक्लूड किया जाता है माताजी?
ग्लाइकोलाइसिस हो गया। थर्ड कौन सा साइकिल रहेगा? क्रेब्स साइकिल होता है। ईटीएस कहाँ पर होगा? एफ वन में क्रेब्स साइकिल ईटीएस में हो गया। आपका जो क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट में आपका दो रिएक्शन होता है, टू रिएक्शन होता है। एक होता है लाइट रिएक्शन, नेम सुनाओ, एक होता है डार्क रिएक्शन। लाइट रिएक्शन का मतलब होता है जो लाइट की प्रेजेंसी में होती है। एक होता है डार्क रिएक्शन जो डार्क में कंप्लीट होती है। आपने लाइट प्रेजेंसी में नाम सुना होगा, ग्रेना का नाम सुना माताजी? ग्रेना। जो लाइट रिएक्शन होती है वो ग्रेना में कंप्लीट होगी, और जो डार्क रिएक्शन होगी तो इसमें जो सबस्टेंस प्रेजेंट होगा उसको आप क्या बोलते हो? स्ट्रोमा। तो आपका जो डार्क रिएक्शन होता है वो कहाँ पर होगा? स्ट्रोमा में कंप्लीट होगा। तो यहाँ पर क्या होगा? क्लोरोप्लास्ट में तो आपका कौन सा प्रोसेस चलेगा? फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस चलेगा। माइटोकॉन्ड्रिया में रेस्पिरेशन का प्रोसेस चलेगा। मतलब इन दोनों सेल ऑर्गेनेल के ऊपर डिपेंड है आपका दोनों चैप्टर। तो थर्टीन और फोर्टीन जो चैप्टर हैं क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया के ऊपर डिपेंड हैं। लेकिन आगे बात की जाए, अपने स्टार्ट की बात की जाए,
तो
PLANT PHYSIOLOGY से अपने स्टार्ट की बात की जाए तो आपका चैप्टर नंबर इलेवन है PLANT PHYSIOLOGY में, जिसको आप बोल रहे हो TRANSPORT IN PLANTS। अब प्लांट्स में ट्रांसपोर्टेशन आप कर रहे हो तो प्लांट्स में ट्रांसपोर्टेशन किस किस का ट्रांसपोर्टेशन होगा? प्लांट्स में जितने भी मेन जो अपन ट्रांसपोर्टेशन बात करेंगे ना, प्लांट्स में जो ट्रांसपोर्टेशन की बात की जाएगी ना, तो मेन किसके प्लांट की बात करेंगे?
एंजियोस्पर्म प्लांट की बात करेंगे तो एंजियोस्पर्म प्लांट में किसकी रिक्वायरमेंट होती है ट्रांसपोर्ट करने के लिए? तो एंजियोस्पर्म प्लांट में आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी सबस्टेंस होंगे उन सबस्टेंस का क्या करना पड़ेगा आपको, सबस्टेंस का क्या करना पड़ेगा आपको, ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा। तो कौन-कौन से ऐसे सबस्टेंस होते हैं जिनका आपको ट्रांसपोर्ट की रिक्वायरमेंट पड़ती है? तो सबस्टेंस की अपन बात की जाए, एंजियोस्पर्म प्लांट जो मेनली बात करें तो इनमें वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होगा, मिनरल, मिनरल न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्ट होगा, ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्टेशन होगा, प्लांट ग्रोथ, ग्रोथ रेगुलेटर्स का ट्रांसपोर्टेशन होगा जिसको आप बोलते हो हॉर्मोन्स। जी माता जी, भाई वाटर का जो, वाटर का और मिनरल का न्यूट्रिएंट्स का जो ट्रांसपोर्टेशन होगा वो किसके थ्रू होगा? जाइलम के थ्रू वाटर और मिनरल का ट्रांसपोर्टेशन होगा और इसमें आपके ट्रेकिड एंड वेसल्स हेल्प करेंगे। ट्रेकिड एंड वेसल्स के थ्रू क्या होगा? ट्रांसपोर्टेशन होगा। और ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्टेशन किसके थ्रू होगा माता जी?
जी।
ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्टेशन किसके थ्रू होगा माता जी?
फ्लोम।
किसके थ्रू? फ्लोएम।
फ्लोएम।
फ्लोएम के थ्रू ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्टेशन हो जाएगा। ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स में आप बोल सकते हो ग्लूकोज। प्लांट में जो फूड का स्टोरेज होता है वो कहाँ पर होता है?
सीड में, ट्यूबर में।
सीड में और ट्यूबर में। अब प्लांट में जब सीड नहीं रहेंगे भाई आपके वन ईयर में वन टाइम ही तो सीड का फॉर्मेशन होगा, वन टाइम ही तो क्या होगा, सीड का फॉर्मेशन होगा, या जो भी ट्यूबर बनते होगा तो उनमें वन टाइम ही होगा। लेकिन और एस लीफ में तो कभी भी स्टोरेज का काम नहीं होता, प्लांट में लीफ में कभी फूड स्टोरेज का काम नहीं होता, नहीं होता ना, क्योंकि आपको हमेशा देखने को कि हमेशा जो लीफ होती है हमेशा फोटोसिंथेसिस करती है, फोटोसिंथेसिस तो करती है लेकिन उसमें कभी वो लीफ मोटी नहीं होती, थिक नहीं होती है, एक लिमिटेड ही थिक होती है, उसके बाद उसका एक क्राइटेरिया होता है, उसके बाद वो थिक नहीं होती। ऐसे नहीं कि जिस प्रकार से एनिमल थिक हो रहे हैं, खा रहे हैं और पेट फूला जा रहा है, ऐसा उनमें नहीं हो रहा है। हाँ, लेकिन नेचर का सबसे ज्यादा फूड का सिंथेसिस वहां हो रहा है, लेकिन थिकनेस नहीं हो रही है। तो यहाँ पर जो भी प्लांट के अदर पार्ट हैं, जैसे रूट में फूड का स्टोरेज होता है, प्लांट में जो फूड का स्टोरेज होता है वो कहाँ होगा, मेनली रूट में होगा, और रूट से फिर उसको ट्रांसपोर्ट किया जाएगा जहां उसका रिक्वायरमेंट होगा। क्योंकि प्लांट का जो विड्थ बढ़ रही है वो बढ़ रही है सेकेंडरी जो वेस्कुलर टिश्यू है, वेस्कुलर जो टिश्यू है उनके थ्रू क्या हो रही है, प्लांट की लेंथ बढ़ रही है, प्लांट का क्या हो रहा है, विड्थ बढ़ रही है। ऐसा ही है ना, जिसको अपन बोल रहे हैं सेकेंडरी वेस्कुलर टिश्यू, जैसे सेकेंडरी जाइलम, सेकेंडरी फ्लोएम, और सेकेंडरी फ्लोएम और सेकेंडरी जाइलम में भी सेकेंडरी जाइलम के थ्रू प्लांट का विड्थ बढ़ रहा है, ऐसा ही है। तो प्लांट का जो रूट वाला पार्ट है वहां पर फूड स्टोरेज हो जाएगा, और प्लांट के जो भी अदर पार्ट्स हैं, लीफ के जो भी लीफ के अलावा जो भी अदर पार्ट्स हैं वहां पर फूड का स्टोरेज होगा। तो आप बात करते हैं कि प्लांट में जो ट्रांसपोर्टेशन होगा वो कौन-कौन से सबस्टेंस का ट्रांसपोर्टेशन होगा, वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होगा, मिनरल न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्टेशन होगा, ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्टेशन होगा, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का ट्रांसपोर्टेशन होगा। मतलब हार्मोन का जो ट्रांसपोर्टेशन भी होगा वो भी किसके थ्रू होगा, इसी ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड होगा। तो हार्मोन किसके थ्रू जाएंगे, हार्मोन भी जाएंगे आपकी जा, ऐसे बात की जाए तो इन्हीं के थ्रू जाएंगे, वाटर में डिजोल्व हो, हो करके ही तो जाएंगे ऊपर वाले पार्ट में, जैसे मिनरल जा रहे हैं ना वैसे हार्मोन जाएंगे इन्हीं के थ्रू।
अब यहाँ पर बात की जाए प्लांट में जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है वो टू टर्म में हो रहा है। एक तो प्लांट का जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, वाटर हो या किसी भी सबस्टेंस का ट्रांसपोर्ट, किसी भी सबस्टेंस का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, एक तो वो हो रहा है स्मॉल डिस्टेंस का ट्रांसपोर्ट हो रहा है, स्मॉल डिस्टेंस में ट्रांसपोर्ट हो, एक हो लॉन्गर डिस्टेंस में क्या हो, ट्रांसपोर्ट हो। और स्मॉल डिस्टेंस में ट्रांसपोर्ट किसके थ्रू होगा और लॉन्गर डिस्टेंस में ट्रांसपोर्ट किसके थ्रू होगा, ये भी बात है ना। तो यहाँ पर आपका जो स्मॉल डिस्टेंस में जो ट्रांसपोर्ट होगा, स्मॉल स्मॉल डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट का जो मीन्स है वो क्या रहेगा, एक तो सेल की बात हो, within the cell, cell to cell या with in the cell, cell के इनसाइड ही क्या हो, ट्रांसपोर्टेशन हो, या आप कह सकते हो across the membrane, across the membrane, membrane के आर पार सबस्टेंस का ट्रांसपोर्टेशन हो, या कंडीशन क्या हो जाए अक्रॉस द मेम्ब्रेन, या और बात की जाए फ्रॉम सेल टू सेल, या from cell to cell substance का ट्रांसपोर्टेशन हो जाए cell to cell in in tissue, और ये होगा occurs by simple diffusion, simple diffusion के through cell to cell transportation हो जाएगा। देन एक और होता है फैसिलिटेड, फैसिली, फैसिलिटेड, फैसिलिटेड क्या हो जाएगा, diffusion हो जाए। इन दोनों तरीके से क्या हो जाए, ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है सेल टू सेल। और ये आपका टेक्निक देखने को मिलेगा पैसिव TRANSPORT। अब सेल टू सेल जो भी सबस्टेंस का TRANSPORT करना है उसमें कोई एनर्जी का रिक्वायरमेंट नहीं रहेगा। किसी भी सेल टू सेल सबस्टेंस का TRANSPORT करना है तो वहां पर एनर्जी का रिक्वायरमेंट नहीं रहेगा। Then condition है, एक और सेकंड टाइप का होता है एक्टिव TRANSPORT। सेकंड कौन सा होगा, एक्टिव TRANSPORT होगा जिसमें एनर्जी का कंजप्शन होगा। तो यहाँ पर जो स्मॉल टाइप का डिस्टेंस होगा, स्मॉल डिस्टेंस टाइप का जो ट्रांसपोर्टेशन होगा वो क्या होगा, या तो सेल के इनसाइड सेल में ही होगा, या मेम्ब्रेन पार करके जा रहा हो तब वहां ट्रांसपोर्टेशन हो, या सेल टू सेल में या टिश्यूओं के इनसाइड जो भी ट्रांसपोर्टेशन होगा वो किस किस के थ्रू होगा, सिंपल diffusion या फैसिलिटेड diffusion होगा। या आप कह सकते हो पैसिव जो TRANSPORT हो रहा है, मतलब आप यहाँ कह सकते हो यहाँ पर जो स्मॉल डिस्टेंस TRANSPORT होगा वो पैसिव TRANSPORT और एक्टिव TRANSPORT के थ्रू होगा। पैसिव TRANSPORT इन दोनों टेक्निक के थ्रू होगा, और एक्टिव जो TRANSPORT होगा जिसमें एनर्जी का कंजप्शन होगा, और एनर्जी का कंजप्शन होगा तो यहाँ पर आपको सोडियम पंप और पोटेशियम आयन, सोडियम आयन और पोटेशियम आयन पंप का रिक्वायरमेंट होगा। मतलब यहाँ पर एनर्जी का एक्सपेंडिचर होगा या एनर्जी का कंजप्शन होगा। आपको लॉन्गर टाइप का ट्रांसपोर्टेशन करना है, लॉन्गर डिस्टेंस का ट्रांसपोर्टेशन करना है तो किसका रिक्वायरमेंट होगा, लॉन्गर टाइप का, लॉन्गर डिस्टेंस टाइप का आपको ट्रांसपोर्टेशन करना है तो इसमें आपको किसके रिक्वायरमेंट होगी, वेस्कुलर सिस्टम का रिक्वायरमेंट होगा। क्या होगा, वेस्कुलर सिस्टम का रिक्वायरमेंट होगा। और वेस्कुलर सिस्टम में किसका रिक्वायरमेंट होगा, जाइलम का, जाइलम और फ्लोएम का रिक्वायरमेंट होगा। और जो यहाँ पर लॉन्गर डिस्टेंस टाइप का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है वेस्कुलर टिश्यू के थ्रू, तो इस प्रोसेस को यहाँ पर बोला जाता है फिर ट्रांसलोकेशन। क्या बोला जाएगा? ट्रांसलोकेशन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ट्रांसलोकेशन। मतलब ट्रांसलोकेट कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह पर, इसको ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं। जैसे रूट से वाटर को ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, रूट से आप स्टेम में, स्टेम के थ्रू पे लीफ में ट्रांसपोर्ट कर रहे हो। जैसे फूड को भी ट्रांसपोर्ट कर रहे हो लीफ टू कहाँ, स्टेम और स्टेम टू रूट या स्टेम टू ब्रांच में आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हो। ऐसे इनका ट्रांसपोर्टेशन आप बोल सकते हो। देन आएगा फिर आपके है डायरेक्शन ऑफ TRANSPORT, जो भी TRANSPORT हो रहा है वो कौन-कौन से डायरेक्शन में हो रहा है, कौन-कौन से डायरेक्शन में। जो भाई अपन ने बोला है कि रूट में फूड का जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, रूट मतलब सॉरी जो वाटर का जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है वो कौन से डायरेक्शन में हो रहा है, यूनिडायरेक्शनल हो रहा है कि बाई डायरेक्शनल हो रहा है। लेकिन जो फूड का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है वो यूनिडायरेक्शनल हो रहा है कि बाई डायरेक्शनल हो रहा है कि मल्टी डायरेक्शनल हो रहा है, तो यहाँ इससे रिलेटेड बोल, बोला जाएगा। तो यहाँ पर बात की जाए, आपके पास टू टर्म है, जो रूटेड प्लांट है, जो रूट वाले प्लांट्स हैं, इन प्लांट्स में जो वाटर का जो TRANSPORT होगा, रूटेड जो प्लांट्स हैं यहाँ पर किसी भी सबस्टेंस का या वाटर का TRANSPORT होगा, TRANSPORT इन जाइलम, रूटेड जो प्लांट्स हैं उनमें जाइलम के थ्रू कौन से सबस्टेंस का ट्रांसपोर्टेशन होगा, यहाँ पर किसके थ्रू होगा, यहाँ पर water and water and mineral का ट्रांसपोर्टेशन होगा, और ये ट्रांसपोर्टेशन होगा आपका यूनिडायरेक्शनल वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होगा, जो कहां से होगा? फ्रॉम रूट है ना, रूट टू स्टेम और स्टेम टू कहां पर लीफ बोल सकते हो, एक ही डायरेक्शन में होगा। ऐसे तो नहीं है फिर यहाँ पर कि भाई लीफ से वापस स्टेम में, स्टेम टू वापस रूट में वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होगा। तो यहाँ पर बोल सकते हो रूट टू स्टेम और स्टेम टू लीफ, इस प्रकार से आप कह सकते हो। जो रूटेड प्लांट्स होते हैं उनमें जो वाटर का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है वो यूनिडायरेक्शनल में हो रहा है, मतलब रूट से स्टेम और स्टेम से आपके लीफ में वाटर का ट्रांसपोर्टेशन हो जाएगा। जी माता जी समझ में तो आ रहा है ना?
जी।
स्पीड ज्यादा तो नहीं है ना?
नहीं।
देन अदर कंडीशन जो रहेगी organic, organic and mineral nutrients का, ऑर्गेनिक एंड मिनरल न्यूट्रिएंट्स का जो ट्रांसफर हो रहा है यहाँ पर वो किसके थ्रू हो रहा है? यहाँ पर होगा मल्टी, मल्टी डायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट, या मेनली जो बोला जाता है बाय डायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट, ऐसा बोल सकते हो। अब ऑर्गेनिक कंपाउंड का सिंथेसिस कहाँ होगा? ऑर्गेनिक कंपाउंड का, ऑर्गेनिक कंपाउंड का सिंथेसिस कहाँ होगा? फोटो सिंथेटिक फोटोसिंथेटिक लीव्स में होगा। यहां से जो भी फूड होगा उस फूड को क्या किया जाएगा, एक्सपोर्ट किया जाएगा। जो भी ऑल अदर प्लांट पार्ट्स हैं, all other parts of parts of the plants and इसमें इंक्लूड कर सकते हो including storage organ, including storage organ. और फिर जो भी स्टोरेज ऑर्गन है, इन स्टोरेज ऑर्गन से भी जो भी लेटर री एक्सपोर्ट किया जाता है वापस, बाद में क्या किया जाता है, जहां पर स्टोरेज किया जाता है वहां से भी वापस अदर पार्ट में इसको TRANSPORT किया जाता है। Then condition क्या हो सकती है, from the storage organ, from the storage organ, फिर यहां से वापस री एक्सपोर्टेड किया जाएगा, वापस यहां से अदर पार्ट में इसको क्या किया जाएगा, एक्सपोर्टेड किया जाएगा। ऐसा यहाँ पर आप बोल सकते हो फूड की बात में। लेकिन यहाँ पर मिनरल न्यूट्रिएंट्स की बात की जाए, मिनरल न्यूट्रिएंट्स को किसके थ्रू लि-, लि-, लिया जाएगा, taken up by the roots के थ्रू इनको टेकअप लिया जाएगा एंड ट्रांसपोर्टेड किया जाएगा अपवर्ड इनटू द स्टेम। और फिर स्टेम टू कहाँ पर TRANSPORT किया जाएगा, लीफ। और फिर यहाँ से जो भी ग्रोइंग रीजन है वहाँ पर इसको ट्रांसपोर्ट, ग्रोइंग रीजन में इनको ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। लेकिन आपने देखा होगा जो प्लांट टिश्यू डेड हो गए हैं, सेनेसेंस कंडीशन में हैं, इमेच्योर हो गए, ड्राई अप होने लग गए, सूख गए हैं, तो फिर उनके न्यूट्रिएंट्स कहाँ जाएँगे माता जी? फिर ध्यान में रखना, कभी-कभी आपने देखा होगा और देखा ही है, जब लीप का फॉल डाउन होता है, लीप झड़ती है, पतझड़ का मौसम होता है ना, डेसिड्यूअस कंडीशन, पतझड़ के मौसम में पत्तियाँ झड़ती है, लीप झड़ती है, तो उस टाइम क्या होता है, हमेशा कभी भी ग्रीन लीफ का डाउनफॉल नहीं होता है, फॉलिंग अप नहीं होता है, पत्तियाँ हमेशा पीली होकर के, येलो होकर के गिरती है, ऐसा होता है ना। क्योंकि ध्यान में रखना, प्लांट्स क्या करता है, जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो मोबाइल हैं, लीफ में टू टाइप के ये न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं, एक होता है मोबाइल और एक होता है नॉन मोबाइल। मोबाइल और नॉन मोबाइल का मीन समझे आप?
मोबाइल मतलब मूविंग।
मूविंग मतलब जिनका क्या हो रहा है, मूवमेंट हो रहा है, और जो नॉन मूवमेंट है, जिनका मूवमेंट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर कुछ जो प्लांट से कुछ जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो मोबाइल होते हैं, जो वापस जहाँ पर ड्राई हो रहा है, जहाँ पर येलो लीफ हो रहा है, जहाँ या डेड ऑर्गन हो रहा है, तो प्लांट क्या करता है, जो भी मोबाइल जो न्यूट्रिएंट्स होता है उनको वापस टेकअप कर लिया जाता है, लिविंग ऑर्गन में वापस उनको ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है, मतलब वहाँ से खींच लिया जाता है, विड्रॉल कर देता है कि भैया तुम्हारे काम का नहीं तो हमें दे दो, हम अदर प्लांट को ट्रांसपोर्ट कर देंगे। तो आप ऐसा भी कभी-कभी अपने दिमाग में आया है कि हमेशा इतना लीफ का फॉलोअप होता है तो इनमें न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती होगी फिर तो। तो क्या होता है, जो मूवमेंट कर सकते हैं, जो मोबाइल न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना, तो उनको तो प्लांट वापस रिसीव कर लेता है, विड्रॉल कर लेता है कि भैया हमें दे दो, और वापस जो, जो मोबाइल नहीं हो सकते न्यूट्रिएंट्स उनको क्या कर देता है, डिकम्पोज हो जाते हैं उनका लीफ का। ऐसा यहाँ पर देखने को मिलेगा। जो भी सेनेसेंस ऑर्गन्स होते हैं तो वहाँ ऑर्गन से क्या कर लिया जाएगा, न्यूट्रिएंट्स को रिसीव कर लिया जाएगा, विड्रॉल करा लिया जाएगा वहाँ से, और, और प्लांट्स पार्ट से वहाँ इनको ट्रांसपोर्ट कर दिया जाएगा, ऐसा देखने को मिलेगा। देन अदर बात की जाए, when plant part अंडरगो अंडरगोज सेनेसेंस कंडीशन में हो तो क्या होगा, जो न्यूट्रिएंट्स होंगे, न्यूट्रिएंट में भी विड्रॉन फ्रॉम सच ऑर्गन बोल दो, from such regions, from such regions and, and move to the growing parts. जो भी ग्रोइंग पार्ट्स हैं वहाँ पर उनको क्या कर दिया जाएगा, डिस्पेस कर दिया जाएगा, वहाँ पर TRANSPORT कर दिया जाएगा। लेकिन जो भी हार्मोन्स होते हैं जो स्मॉल अमाउंट में बनते हैं उनको भी क्या किया जाता है, उनका भी यूनिडायरेक्शनल मैनर में ही उनका यूनिडायरेक्शनल मैनर में भी क्या होता है, फ्लो होता है। जो भी हार्मोन्स होते हैं, ग्रोथ रेगुलेटर्स होते हैं, उनका भी जो TRANSPORT होगा ना वेरी स्मॉल क्वांटिटी में, वो भी यूनिडायरेक्शनल मैनर में ही होगा। क्या प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स की बात की जाए and, and other chemical, other chemical stimuli को TRANSPORT किया जाएगा through an in very small amount में, स्मॉल अमाउंट में इनको क्या किया जाएगा, TRANSPORT किया जाएगा। और वो भी कौन सी मैनर में, sometimes in a strictly polarized, polarized और uni, unidirectional manner from where, जहां सिंथेसिस होते हैं ना वहां से, where they, where they are, where they are synthesized to, to other parts, to other parts, ऐसा देखने को मिलेगा। तो ट्रांसपोर्टेशन कितना टाइप का रहेगा, जिसके बारे में अपन जिक्र कर चुके हैं। ट्रांसपोर्टेशन जो रहेगा वो कितना टाइप का रहेगा, टू टाइप का। फर्स्ट टाइप रहेगा स्मॉल डिस्टेंस TRANSPORT रहेगा, स्मॉल डिस्टेंस TRANSPORT। सेकंड रहेगा लॉन्ग, लॉन्ग डिस्टेंस TRANSPORT रहेगा। जो शॉर्ट डिस्टेंस TRANSPORT है उसका मीन्स आपको बता ही दिया। यहाँ पर जो TRANSPORT होगा वो सेल टू सेल होगा या सेल टू अनादर सेल होगा, बता दिया ना इसके बारे में माता जी। तो इसके बारे में मुझे फिर नहीं बोलना। और फिर अपन बात करें कि शॉर्ट टाइप का जो डिस्टेंस है, शॉर्ट डिस्टेंस टाइप का जो TRANSPORT है वो भी आपका टू टाइप का रहेगा।
पैसिव TRANSPORT रहेगा, एक्टिव TRANSPORT रहेगा। Passive TRANSPORT and active TRANSPORT. अब जो पैसिव TRANSPORT होगा ये किस प्रकार से होगा, कौन सी कंडीशन लगेगी? If TRANSPORT occurs according to concentration gradient, according concentration gradient. और इसका मीन्स क्या होगा? कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का मीन्स क्या होगा? Higher concentration to lower concentration. जो भी सबस्टेंस का ट्रांसपोर्टेशन होगा वो higher concentration to low concentration होगा, ऐसा देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको एनर्जी का कंजप्शन नहीं होगा, without, without expenditure, without expenditure of ATP या विदाउट एटीपी कंजप्शन बोल सकते हो। और फिर यहाँ पर भी आपका जो पैसिव ट्रांसपोर्टेशन है, पैसिव ट्रांसपोर्टेशन भी टू टाइप का रहेगा। पैसिव ट्रांसपोर्टेशन भी टू टाइप का रहेगा। और यहाँ पर पैसिव ट्रांसपोर्टेशन को भी आप टू टाइप्स में डिवाइड कर दो। फर्स्ट टाइप हो जाएगा आपका सिंपल DIFFUSION हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा फैसिलिटेटेड DIFFUSION।
फैसिलिटेड, फैसिलिटेड diffusion होगा, फैसिलिटेड diffusion होगा। यहां पर आपको जिसका रिक्वायरमेंट रहेगा ना उसको बोला जाता है कैरियर प्रोटीन, जिसको आपने नेम बोला है टनल प्रोटीन, इंट्रिंसिक प्रोटीन। तो फैसिलिटेड diffusion आपको कैरियर प्रोटीन के थ्रू मॉलिक्यूल का ट्रांसपोर्टेशन करेगा। और सिंपल diffusion कहाँ होगा? Cell to cell, cell to cell substance का, वाटर का, आयंस का, मॉलिक्यूल्स का, जो भी अदर सबस्टेंस होगा उनका क्या होगा? ट्रांसपोर्टेशन होगा। किसके थ्रू? सिंपल diffusion के थ्रू। तो अपन यहाँ जो स्टडी करेंगे वो एक तो सिंपल diffusion के बारे में है और एक फैसिलिटेड diffusion के बारे में। तो अगला है जो हेडिंग रहेगा वो रहेगा सिंपल diffusion. यहां पर किसका diffusion करना है अपन को? सिंपल diffusion की डेफिनेशन रहेगी the movement of the movement of molecules, molecules और एटम्स और आयन का ट्रांसफर हो सकता है। Ions of, ions of material from an area, area of higher concentration, higher concentration to an area of their lower concentration, an area of their lower concentration is called, is called क्या बोला जाएगा, DIFFUSION बोला जाएगा। और DIFFUSION का एग्जांपल अपन बात करें, जिस प्रकार से किसी ने परफ्यूम लगाया या सुगंधित सेंटेड आपने किसी ने अगरबत्ती जलाया, तो किसी एक कॉर्नर पर क्या रहेगा, अगरबत्ती जलाया तो वहाँ से क्या होगा, जहाँ पर जलाया वहाँ पर उस सबस्टेंस का, उस जो अगरबत्ती का जो सेंटेड रहेगा वो वहाँ से हायर कंसंट्रेशन, एक एरिया में हायर कंसंट्रेशन रहेगा, वहाँ से और लोअर कंसंट्रेशन में क्या हो जाएगा, एयर के थ्रू या किसी के थ्रू वो ट्रांसपोर्टेशन हो जाएगा। देन कंडीशन बात की जाए, परफ्यूम की बात की जाए तो ये भी आपका पर, कौन सा कंसंट्-, कौन सा DIFFUSION के थ्रू ही होगा, या अपन वाटर में K M N O four, K M N O four डाला जाता है तो के एम एन ओ फोर भी क्या हो जाता है, वाटर में डिजोल्व होता है, वो भी higher concentration to lower concentration उसका ट्रांसपोर्टेशन होगा। तो यहाँ पर हो जाएगा DIFFUSION of odour of perfume हो जाएगा, spreading, spreading of crystals K M N O four, K M N O four in water. Water का में जो आप के एम एन ओ फोर के क्रिस्टल डालते हो तो वो भी क्या हो जाएगा, higher concentration to lower concentration पूरा डिजोल्व हो जाएगा। और भी आप बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकते हो सिंपल DIFFUSION के।
और यहाँ पर कोई भी इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश नहीं होगा। जहाँ पर सबस्टेंस को आपने, जैसे परफ्यूम है, परफ्यूम को जहाँ से आपने क्या किया, वहाँ से स्प्रेड हुआ, ये वहाँ से ऑर्डर, वहाँ उसका इस जो भी स्मेल है स्प्रेड हुआ तो पूरे कमरे में उसका फैल जाएगा। यदि कमरे का गेट ओपन रहा तो वो भी अदर पार्ट्स में स्प्रेड हो जाएगा। तो यहाँ पर कभी भी इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश नहीं किया जा सकता कि ऐसे नहीं बोल सकता कि यहाँ पर सभी जगह आपका परफ्यूम का जो भी सेंटेड रहेगा वो सभी जगह स्मेल एक जैसा रहेगा, ऐसा नहीं बोल सकते हो आप। तो यहाँ पर कभी भी DIFFUSION में इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश नहीं होगा, ऐसे आप बोल सकते हो। जी माता जी कुछ बोल रहे थे आप? The, the DIFFUSION, the DIFFUSION is continued, is continued till the dynamic equilibrium, equilibrium, equilibrium is not, is not established. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इस स्टेज में, at the stage, stage the movement, movement of, movement of molecule is equal in both direction, so net, net movement is zero. ऐसा कंडीशन आपको यहाँ देखने को। और यहाँ पर जो भी DIFFUSION हो रहा है वो एक प्रकार का कौन सा प्रोसेस है, स्लो प्रोसेस है।
Diffusion is a slow process. Diffusion जो हो रहा है वो एक प्रकार का कौन सा प्रोसेस है? स्लो प्रोसेस है। यहाँ पर जो भी मॉलिक्यूल को TRANSPORT कर रहे हो वो शॉर्ट डिस्टेंस तक ही TRANSPORT हो सकता है, ज्यादा डिस्टेंस तक यहाँ पर TRANSPORT नहीं होगा। और जो भी DIFFUSION होगा वो लिविंग सिस्टम में ही होगा। ऐसा नहीं कि कोई डेड सिस्टम है तो डेड सिस्टम में कभी भी DIFFUSION नहीं होने वाला है, ये थोड़ा ध्यान रखना है। लिविंग सिस्टम हो जाएगा और साथ साथ में कभी-कभी आपका DIFFUSION इसमें सेल वॉल में भी होगा। आपने कभी-कभी वो ऐसे ध्यान में रखना, जो DIFFUSION हो रहा है ना, क्या इनमें भी हो सकता है, सॉलिड में भी हो सकता है, वाटर में भी हो सकता है। तो आपका DIFFUSION गैस में भी हो रहा है, वाटर में भी हो रहा है एंड सॉलिड सबस्टेंस में भी हो रहा है। तो इनमें से सबसे ज्यादा जो भी रहेगा, सबसे ज्यादा जो इंक्रीज रहेगा वो किसमें, DIFFUSION रेट किसमें ज्यादा रहेगा? जो DIFFUSION जो रेट रहेगा वो सॉलिड में रहेगा कि गैस में रहेगा कि वाटर में रहेगा? DIFFUSION rate,
सॉलिड में।
DIFFUSION
नहीं, गैस में, गैस में।
गैस में सबसे ज्यादा DIFFUSION देखने को मिलेगा, फिर वाटर में देखने को मिलेगा और बहुत कम आपको क्वांटिटी में सॉलिड में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो DIFFUSION हो रहा है, DIFFUSION not dependent on living system पर कोई डिपेंड नहीं रहेगा। DIFFUSION is obvious, obvious in gases and liquid Gases and liquid में तो आपको सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलेगा, ऑब्वियसली इनमें देखने को मिलता है, but diffusion in diffusion in solids, solids is more is more likely rather than of solids. तो यहाँ आप देख सकते हो जो DIFFUSION RATE रहेगा गैस में मोर देन रहेगा लिक्विड्स सॉलिड्स। गैस में आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा इंक्रीज, फिर उसके बाद लिक्विड में कम, फिर सॉलिड्स में सबसे कम आपको क्या देखने को मिलेगा, DIFFUSION देखने को मिलेगा। जैसे आपके जो भी CO2 gas हुआ, ऑक्सीजन गैस हुए, जितनी भी गैसेस होती है उनमें भी DIFFUSION देखने को मिलेगा। और स्टोमेटा होते हैं, उन स्टोमेटा के थ्रू गैस का एक्सचेंज हो रहा है, उनमें भी DIFFUSION के थ्रू ही क्या हो रहा है, गैस का एक्सचेंज हो रहा है, वाटर का एक्सचेंज हो रहा है।
जी।
देन बात करते हैं अब factor affecting, factor affecting DIFFUSION RATE। DIFFUSION RATE को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं? कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, कैसा कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है वो इफेक्ट करेगा। Permeability, permeability of membrane, मेम्ब्रेन का परमिएबिलिटी भी इसमें इफेक्ट करेगा, टेम्परेचर भी इफेक्ट करेगा एंड प्रेशर। ये सब क्या करेगा, सबस्टेंस को डिफ्यूज होने में प्रिवेंट करेंगे। जैसे कंसंट्रेशन एक जगह हायर कंसंट्रेशन लोअर कंसंट्रेशन है ना, जहाँ हायर कंसंट्रेशन था वहाँ लोअर कंसंट्रेशन हो जाए, जहाँ लोअर कंसंट्रेशन था वहाँ हायर कंसंट्रेशन हो जाए। जैसे सबस्टेंस का कंसंट्रेशन हो जाएगा ना, उसी के बेस पर क्या हो जाएगा, DIFFUSION रेट चेंज हो जाएगा। तो DIFFUSION जिस प्रकार से अपन अगरबत्ती जला रहे हैं, तो अगरबत्ती जहाँ जला रहे हैं वहाँ अगरबत्ती जहाँ तक जलेगा वहाँ तक उसका कंसंट्रेशन हाई रहेगा। जैसे अगरबत्ती जलना बंद हो जाएगी उसके बाद उसका कंसंट्रेशन लो हो जाएगा। परमिएबिलिटी मेम्ब्रेन की बात करें तो बहुत सारे जैसे अलग-अलग मेम्ब्रेन अपन ने बोला था, जैसे परमिएबल मेम्ब्रेन होता है, एक नॉट सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होता है, सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन होता है और एक इम्परमिएबल मेम्ब्रेन होता है। अब जैसा मेम्ब्रेन होगा उसी के मेम-, उसी मेम्ब्रेन के हिसाब से क्या हो जाएगा, आपका DIFFUSION रेट हो जाएगा। टेम्परेचर, तो टेम्परेचर भी DIFFUSION को इंक्रीज करता है और प्रेशर भी क्या करेगा, डिफ्यू-, DIFFUSION को क्या करेगा। आप यदि प्रेशर के जस्ट अपोजिट कर दोगे तो वो प्रेशर DIFFUSION रेट को डिक्रीज भी कर सकता है। तो टेम्परेचर हमेशा क्या करता है, DIFFUSION रेट को इंक्रीज करेगा। तो यहाँ पर जो भी DIFFUSION होगा, मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, आयन हो सकते हैं, वो क्या हो सकते हैं, one medium to another medium में सबस्टेंस को आप क्या कर सकते हो, DIFFUSION कर सकते हो। देन इन DIFFUSION से रिलेटेड एक प्रेशर जनरेट होता है। DIFFUSION से रिलेटेड क्या होता है, एक प्रेशर जनरेट होता है, जिसको आप DIFFUSION प्रेशर बोल सकते हो। तो DIFFUSION प्रेशर क्या होता है, the, the diffused molecules और ion exert a pressure, a pressure on the, on the substance, on the substance और medium, on the substance और medium in a In diffusion, in which diffusion, in which, in which diffusion take place known as diffusion pressure. ये हो जाएगा DIFFUSION PRESSURE। Then आ जाएगा लास्ट पॉइंट इसका रहेगा significance of DIFFUSION। Significance of DIFFUSION, DIFFUSION का क्या सिग्निफिकेंस होगा? आप पहला पॉइंट कर सकते हैं exchange of gases, exchange gas के एक्सचेंज में हेल्प करेगा। और गैस का एक्सचेंज किसके थ्रू होगा? ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है, CO2 का एक्सचेंज होता है, और किसके थ्रू होगा? Between plant and atmosphere. Oxygen और CO2 का जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है प्लांट और एटमॉस्फेयर के बीच में DIFFUSION हो रहा है। Then plant body के बीच में भी, और सेकंड आप इसमें बोल सकते हो ट्रांसपिरेशन। तो DIFFUSION किसके थ्रू होता है? DIFFUSION के थ्रू ट्रांसपिरेशन भी होता है। जो ट्रांसपिरेशन अपन बोलते हैं ना, वाटर का इवोपरेशन, तो वाटर जो इवोपरेशन है वो फिर DIFFUSION के थ्रू ही होता है। गैसेस का जो मूवमेंट होता है सेल टू सेल या प्लांट टू आउटसाइड, जो गैसेस का जो मूवमेंट होता है वो भी DIFFUSION के थ्रू ही होता है। जी माता जी, हरे कृष्णा।